यूपी बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए class 12 जीव विज्ञान का 2020 का WZ paper लेकर के आए हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निभाग पाया जाता है। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, परागकण में, भ्रूणपोष में, बीजांड में, इन सभी में। तो जो निभाग है ये बीजांड में पाया जाता है। देखिए बीजांड या ओव्यूल यहाँ पर हम बना लें, ये इसका भ्रूणकोश हो जाएगा। तो ये वाला जो भाग होता है ये निभाग कहलाता है। ऊपरी जो भाग है जहां से ये अध्यावरण जुड़े रहते हैं इसे क्या कहा जाता है? निभाग कहा जाता है। तो निभाग बीजांड में पाया जाता है। और इसी पर नाभिका वाला भी पूछा जाता है। तो ये होता है बीजांड का है, पूरा बीजांड का शरीर, और ये होता है बीजांड वृंत। तो बीजांड वृंत बीजांड काय से जहां जुड़ा रहता है उसे नाभिका कहा जाता है। तो नाभिका भी इसी का भाग होता है। फिर अगला क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला में मनुष्य है। खाद्य श्रृंखला में मनुष्य क्या है? तो मनुष्य उपभोक्ता होता है, क्योंकि ये उपभोग करता है वस्तुओं को। जो उत्पादक है ये हरे पौधे होते हैं, हरे पौधे उत्पादक होते हैं या प्रोड्यूसर होते हैं, और इन्हें स्वपोषी भी कहा जाता है जो हरे पौधे होते हैं, क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया के माध्यम से अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, इसलिए स्वपोषी कहलाते हैं। और अपघटनकर्ता कौन है? तो अपघटनकर्ता सूक्ष्म जीव होते हैं या जीवाणु होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, क्या पुरुष से संबंधित है? वैसेक्टोमी, गोलियां, ट्यूबेक्टोमी, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो वैसेक्टोमी है ये पुरुष से संबंधित है। वास्तव में ये पुरुषों में नसबंदी होती है। जो पुरुषों में नसबंदी होती है जिसमें शुक्रवाहिनियां जो होती हैं, ये जैसे पुरुष का जनन अंग है तो इसमें जो शुक्रवाहिनियां होती हैं इनको काट कर बांध दिया जाता है शुक्रवाहिनियों को, तो इसे ही वैसेक्टोमी या नसबंदी कहा जाता है। जबकि जो स्त्रियां हैं, स्त्रियों में ट्यूबेक्टोमी होती है, इसमें फैलोपियन नलिका या अंडवाहिनी को काटकर बांधा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, वंशागति की इकाई है। तो हम सभी लोग जानते हैं वंशागति की इकाई जीन होती है। अगर शरीर की पूछा जाता तो शरीर की इकाई कोशिका होती है, वंशागति की इकाई जीन होती है। फिर अगला क्वेश्चन है, लिंग सहलग्न गुण से आप क्या समझते हैं? मानव में किन्हीं दो लिंग सहलग्न गुणों के नाम लिखिए। देखिए लिंग सहलग्न गुण क्या है, बहुत ही सरल परिभाषा आपको बता देते हैं। जिन आनुवांशिक लक्षणों की वंशागति लिंग गुणसूत्रों से जुड़ी होती है, उन लक्षणों को लिंग संलग्न गुण या लिंग संलग्न लक्षण कहते हैं। जिन अनुवांशिक लक्षणों की वंशागति लिंग गुणसूत्रों से जुड़ी होती है उन लक्षणों को लिंग संलग्न गुण या लिंग संलग्न लक्षण कहा जाता है। कहा गया कि मानव में किन्हीं दो लिंग संलग्न गुणों के नाम लिखिए। तो लिंग संलग्न जो गुण थे, एक तो वर्णांधता आप बता सकते हैं, दूसरा हीमोफीलिया बता सकते हैं, और इन दोनों पर फुल वीडियो हमारे चैनल में अपलोडेड है, 5-5 उदाहरण भी मैंने बताए हैं करके, जाकर के देखिए, तुरंत आपको समझ में आ जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, पुनरुद्भवन द्वारा प्रजनन करने वाले किन्हीं दो जंतुओं के नाम लिखिए। तो देखिए आपको बता दें, फिलहाल तो ये कोर्स से हटा हुआ है, लेकिन फिर भी आपको बता देते हैं। जैसे छिपकली है, छिपकली में रीजनरेशन होता है या पुनरुद्भवन होता है। सैलामेंडर है, सैलामेंडर में भी पुनरुद्भवन होता है। फिर अगला क्वेश्चन है, किन्हीं दो आभासी फलों के नाम लिखिए। आभासी फल यानी आभास करो कि फल हैं लेकिन वास्तव में फल नहीं। मतलब कैसे फलों का नाम बताना है? जो असत्य फल हैं, असत्य फल के नाम बताना है, या फिर कह लीजिए कि जो कूट फल होते हैं, कूट फल के नाम बताना है। आभासी फल कहो, असत्य फल कहो, कूट फल कहो, एक ही बात है। तो कौन कौन से होंगे? सेब है, नाशपाती है, सेब, नाशपाती, रस भरी भी होती है आभासी फल, रस भरी है। ऐसे ही सहतूत ले लीजिए, और बैंगन है, कटहल है, ये सब क्या होते हैं? अंजीर है, ये सब आभासी फल होते हैं। ऐसे फल जिनका विकास अंडाशय से न होकर पुष्प के किसी अन्य भाग से होता है उन्हें आभासी फल कहा जाता है, जबकि जो सत्य फल होते हैं वो अंडाशय से विकसित होते हैं। फिर अगला है, जलीय परागण करने वाले किन्हीं दो पौधों के नाम लिखिए। तो देखिए एक तो वैलिसनेरिया बता दीजिए, वैलिसनेरिया जलीय परागण होता है। हाइड्रिला बता दीजिए, हाइड्रिला में जलीय परागण होता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें सिरेटोफिलम में जल परागण होता है, सिरेटोफिलम में। तो इस तरह से नाम बता सकते हैं। दो पूछा गया था, तीन मैंने बता दिया है। फिर अगला है, परिवार नियोजन की स्थायी विधियां क्या हैं? स्थायी विधियां कहा गया है, तो अभी यहाँ पर क्वेश्चन में था वही स्थायी विधियां हैं। तो पहला हो जाएगा वैसेक्टोमी, जो पुरुषों में नसबंदी होती है। दूसरा हो जाएगा ट्यूबेक्टोमी, जो स्त्रियों में नलबंदी होती है। तो स्त्रियों की नसबंदी ट्यूबेक्टोमी, पुरुषों की नसबंदी वैसेक्टोमी कहलाती है। इस पर फुल जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। फिर अगला है, है एंट अमीबा द्वारा कौन सी बीमारी उत्पन्न होती है, इसका नियंत्रण कैसे होता है? एंट अमीबा के द्वारा कौन सी बीमारी उत्पन्न होती है? तो आपको बता दें अमीबता, अमीबता रोग उत्पन्न होता है, या अमीबिएसिस, अमीबिएसिस नामक बीमारी उत्पन्न होती है, या अमीबीय पेचिस, अमीबीय पेचिस जो होती है ये बीमारी उत्पन्न होती है। फिर कहा गया इसका नियंत्रण कैसे होता है? तो जैसे सब्जियां हैं, सब्जियों को धोकर खाएं, धोकर खाएं। फल हैं, फलों को धोकर खाएं। ऐसे ही खुली चीजों को ना खाएं, जो भोजन है भोजन को ढक कर रखें आदि, ये नियंत्रण के उपाय हो जाएंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, सहजीविता एवं परजीविता में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए सहजीविता क्या है? धनात्मक पारस्परिक क्रिया होती है। जो सहजीविता है ये धनात्मक पारस्परिक क्रिया है, जो परजीविता है ये ऋणात्मक पारस्परिक क्रिया है। तो सहजीविता क्या है? धनात्मक अंतःक्रिया होती है, परजीविता ऋणात्मक अंतःक्रिया होती है। और अगर दूसरे अंतर, एक अंतर तो ये हो जाएगा, दूसरे अंतर की बात की जाए तो जो सहजीविता होती है इसमें दोनों जीवों को लाभ होता है, दोनों जीवों को लाभ मिलता है, या फिर कह लीजिए कि किसी की हानि नहीं होती है, किसी की हानि नहीं होती है। जबकि जो परजीविता है इसमें एक को लाभ मिलता है परजीविता में और दूसरे की हमेशा हानि होती है, एक को लाभ और दूसरे की हमेशा हानि होती है। अगर सहजीविता का उदाहरण पूछा जाए तो उदाहरण आप बता सकते हैं जैसे लाइकेन व साइकस की जड़ें, आर्किड व कंठलताएं। और परजीविता में पूछा जाए तो जैसे तने पर पूर्ण परजीवी, तने पर पूर्ण परजीवी अमरवेल, अमरबेल, कुस्कुटा, ये सब क्या हो जाएंगे? परजीविता का उदाहरण हो जाएंगे। ऐसे ही परजीवी जो टेपवर्म होता है, जो फीताकृमि होता है, आंतों में चिपक जाता है, और बाह्य परजीवी जैसे जूं होता है, तो ये हो जाएंगे। फिर अगला है कोडान एवं एंटी कोडान में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो इधर लिखते हैं कोडान और इधर लिख लेते हैं एंटी कोडान, एंटी कोडान। अब देखिए कोडान क्या है, जो तीन न्यूक्लियोटाइड, तीन न्यूक्लियोटाइड का वह समूह जिसमें किसी एक अमीनो अम्ल के लिए संदेश निहित होता है। तीन न्यूक्लियोटाइड का वह समूह जिसमें किसी एक अमीनो अम्ल के लिए संदेश निहित होता है, संचित होता है, उसे ही कोडान कहा जाता है। जबकि एंटीकोडान क्या है? तीन नाइट्रोजिनस क्षारकों का वह समूह जो mRNA में उपस्थित कोडान का पूरक होता है, उसे एंटीकोडान कहा जाता है। तो कोडान क्या है? तीन न्यूक्लियोटाइड का वह समूह जिसमें किसी एक अमीनो अम्ल के लिए संदेश निहित रहता है, कोडान कहलाता है। एंटीकोडान क्या है? तीन नाइट्रोजनस क्षारकों का वह समूह जो mRNA में उपस्थित कोडान का पूरक होता है, एंटीकोडान कहलाता है। ये तो हुआ एक अंतर। ऐसे ही दूसरा अंतर भी आप बता सकते हैं। आप दूसरा बता दीजिए कि यह mRNA अणु पर स्थित होता है, जो कोडान है mRNA अणु पर स्थित होता है, और जो एंटीकोडान है tRNA अणु पर स्थित होता है। तो दो तीन ऐसे बता दीजिए। फिर अगला है ग्रीन हाउस प्रभाव पर टिप्पणी लिखिए, कोर्स से हटा हुआ है, आप इस पर जानना चाहते भी हैं तो हमारे चैनल में अपलोडेड, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला है वाहित मल उपचार में सूक्ष्म जीवों के महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो आपको बताते हैं वाहित मल क्या होता है। वाहित मल जो नगरों में जल बहता है, नगरों का जो जल होता है उस जल में अपशिष्ट पदार्थ मिल जाते हैं। जब अपशिष्ट पदार्थ कौन कौन से हैं? अब अपशिष्ट पदार्थ में जैसे आप मान सकते हैं कूड़ा करकट, कूड़ा करकट है, मल मूत्र है, और ऐसे ही अन्य ठोस पदार्थ हैं। ये जब मिल जाते हैं नगरों के जल में तो वो सब पूरा मिला करके वाहित मल कहलाता है, वाहित मल। और वाहित मल में ये जो सभी पदार्थ मिले होते हैं इनको सड़ाने का कार्य सूक्ष्म जीव करते हैं, सूक्ष्म जीव करते हैं। तो कुल मिलाकर के वाहित मल में जो पदार्थ मिले होते हैं तो उस पदार्थों को, इन ठोस चीजों को जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये सड़ाने का कार्य करते हैं। तो इस तरह से इनका महत्व है। फिर चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए चौथे का पहला है हार्डी वीनबर्ग के नियम को स्पष्ट कीजिए। तो देखिए हार्डी वीनबर्ग के नियम के अनुसार एक बड़ी जीव आबादी का जीन पूल तब तक नहीं बदलता जब तक उत्परिवर्तन और प्राकृतिक वरण यानी नेचुरल सिलेक्शन जैसे विकास को प्रेरित करने वाले कारक उसको प्रभावित नहीं करते। हार्डी विनबर्ग ने क्या बताया था कि एक बड़ी जीव आबादी का जीन पूल तब तक नहीं बदलता जब तक कि उत्परिवर्तन और प्राकृतिक वरण जैसे विकास को प्रेरित करने वाले कारक उसको प्रभावित नहीं करते हैं। अब ये कारक कौन कौन से हैं? जैसे अनुवांशिक परिवर्तन और जीन उत्परिवर्तन, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। फिर अगला है मिलर के प्रयोग का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र बनाइए। आइए बनाकर दिखा देते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ से एक हम नलिका लेते हैं और इसको यहाँ एक जार बनाते हैं इस तरह से, और इसमें इलेक्ट्रोड लगा देते हैं। वैसे हमने इस चित्र को बनाना बताया है, आप चाहें तो हमारे चैनल से जाकर के इसको अच्छे से समझ सकते हैं। और इसमें क्या क्या भरा था इन्होंने, मीथेन, अमोनिया, हाइड्रोजन आदि गैसों का मिश्रण इसमें डाल दिया था। और फिर यहाँ पर कंडेंसर का यूज़ किया था, ये कंडेंसर था, ये इलेक्ट्रोड थे, और फिर इसको घुमाकर यहाँ लाए थे, यहाँ लाए थे, फिर यहाँ नीचे से आकर के ये इस तरह से यहाँ, फिर इधर से घुमाना, यहाँ पर एक ट्रैप लगाया था, ये एक ट्रैप था, और इसके बाद में यहाँ एक और बड़ा सा फ्लास्क था, और इसको इधर एक पतली नलिका के द्वारा जोड़ करके यहाँ से इस तरह से जोड़ा गया था। यहाँ पर वैक्यूम लगाया था, वैक्यूम लगा था और इसमें जल भरा हुआ था। ये जल हो जाएगा। और ये जल कैसा था? तो खौलता हुआ, उबलता हुआ जल था। यानी इसके नीचे पर एक स्प्रिट लैंप बना देते हैं। ये स्प्रिट लैंप थी, ये उबलता हुआ जल है, उबलता हुआ जल है। तो इसमें जो गैस जा रही है, भाप जा रही है, तो ये जल वाष्प थी। ये इस तरह से आप बना सकते हैं। कई दिनों तक ये चलता रहा। तो कुछ दिनों बाद स्टैनली मिलर ने यहाँ पर शर्करा और अमीनो अम्ल देखे थे, तो ये भी लिख देंगे। और इसमें एलेनिन, ग्लाइसिन वगैरह थे। तो इस तरह से पूरा चित्र नामांकित बना देना है। अगला क्वेश्चन है, कार्बन चक्र का रेखा चित्र के माध्यम से वर्णन कीजिए। देखिए स्टार लगा हुआ है, कोर्स से हटा हुआ है। फिर अगला है, एंटीबायोटिक को परिभाषित कीजिए। पेनिसिलिन की खोज किसने की? पेनिसिलिन के महत्व को स्पष्ट कीजिए। एंटीबायोटिक किसे कहा जाता है? तो देखिए इसकी परिभाषा क्या होगी एंटीबायोटिक की, कि यह एक ऐसा पदार्थ है जो जीवाणु आदि सूक्ष्म जीवों को नष्ट करता है। एंटीबायोटिक एक ऐसा पदार्थ है जो सूक्ष्म जीवों को नष्ट करता है, जैसे जीवाणु, इन सूक्ष्म जीवों को नष्ट करता है। और आपको बता दें इसकी खोज किसने की? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। इसकी खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। और इसका महत्व पूछा गया है तो विभिन्न प्रकार के बैक्टीरियल डिसीज में इसका उपयोग किया जाता है। जो बैक्टीरियल डिसीजेस होती हैं उनमें इसका प्रयोग किया जाता है, उनको दूर करने के लिए, जीवाणु को मारने के लिए। फिर अगला क्वेश्चन है, अंडाणु जनन से क्या समझते हैं, सचित्र वर्णन कीजिए। तो अंडाणु जनन की परिभाषा क्या होगी? देखिए अंडाशय जो होता है, अंडाशय की जननिक कोशिकाओं से अंडाणु बनने की क्रिया अंडाणु जनन कहलाती है। अंडाशय की जननिक कोशिकाओं से अंडाणु बनने की क्रिया अंडाणु जनन या अंडजनन या ऊजेनेसिस कहलाती है। और पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से देख सकते हैं, उसमें चित्र सहित मैंने समझाया हुआ है। फिर अगला है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत क्या है, किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, इसके महत्व को स्पष्ट कीजिए। आपको बता दें कि लक्षणों में लक्षणों में अचानक होने वाले परिवर्तन उत्परिवर्तन कहलाते हैं। लक्षणों में अचानक जो विभिन्नताएं आ जाती हैं, जो वंशागत विभिन्नताएं उत्पन्न हो जाती हैं, उन्हें ही उत्परिवर्तन कहा जाता है। और किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो हॉलैंड के वनस्पति शास्त्री हुगो डी व्रीज ने, हुगो डी व्रीज ने इसे प्रतिपादित किया था। हॉलैंड के वनस्पति शास्त्री थे हुगो डी व्रीज, इन्होंने उत्परिवर्तनवाद दिया था। तो हुगो डी व्रीज ने संध्या प्रिमरोज नामक पौधे पर प्रयोग किया था। पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, नर के जनन तंत्र का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र बनाइए। आइए इसको समझा देते हैं।
देखिए, नर जनन तंत्र बनाने के लिए इस तरह से एक गोला हल्का सा लंबा टाइप बनाएंगे, फिर छोटा सा गोला बनाएंगे और इस तरह से छोटी छोटी बड जैसे निकाल देंगे। फिर इनको नीचे तक खींचना है ऐसे, और फिर यहाँ से इस तरह से हल्का सा घुमा देंगे और ऐसे ही कोरोना टाइप बना देंगे इसको। और फिर यहाँ से लेकर के इसको इधर जोड़ेंगे, इसको इधर जोड़ देंगे। आप थोड़ा सा इसको ओवरराइट कर देते हैं, मोटा कर देते हैं। और यहाँ से यहाँ एक ऊपरी जो त्वचा की झिल्ली होती है उसको बनाना है, इस तरह से बन जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर शुक्राशय को बनाकर नलिकाएं निकालना है। तो शुक्रवाहिनी है ये जो लंबी से मैंने निकाला हुआ है, ऊपर वक्षण नाल का भाग होता है। अब हमने कलर का भी यूज़ किया है, आप चाहें तो कलर का यूज़ ना करें, और परीक्षा में आपको समय भी नहीं मिलेगा कि कलर का यूज़ कर पाएँ। हमने अच्छा लगने के लिए थोड़ा सा कलर कर दिया, और आप परीक्षा में पेंसिल का ही प्रयोग करें, पेन का प्रयोग ना करें। अब शुक्रवाहिनी से इधर वृषण बनाएंगे, टेस्टिस बना दिया है हमने, और इधर भी टेस्टिस बना दिया है, और इनको भी मैंने कलर से कर दिया है। इस तरह से अच्छे से बनाने के बाद इसका नामांकन करेंगे। ये मूत्रवाहिनियाँ हो जाएंगी, ये मूत्राशय होता है, और इसके बाद में ये शुक्राशय होता है, और ये जो फूला हुआ भाग है प्रोस्टेट ग्रंथि होती है, इसी के पीछे काउपर्स ग्रंथि होती है। ये शुक्रवाहिनियाँ हैं जिनके माध्यम से शुक्राणु जाते हैं। ये अधिवृषण होते हैं जो अतिकुंडलित वृषण के ऊपर लगे रहते हैं, और ये है वृषण यानी टेस्टिस, और ये शिश्न पूरा हो जाएगा, इस तरह से बन जाएगा।
फिर अगला क्वेश्चन है, आवृतबीजी पौधे के भ्रूण का विकास का वर्णन कीजिए। ये वीडियो हमारे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला है, प्लाज्मोडियम की विभिन्न प्रजातियां कौन सी हैं, इनके द्वारा उत्पन्न विभिन्न प्रकार के मलेरिया का विवरण दीजिए। तो देखिए, जो प्लाज्मोडियम है इसकी चार प्रमुख जातियां पाई जाती हैं। प्लाज्मोडियम की चार प्रमुख जातियां पाई जाती हैं। कौन कौन सी? प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, दूसरी है प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, तीसरी है प्लाज्मोडियम ओवेल और चौथी है प्लाज्मोडियम मलेरियाई। तो प्लाज्मोडियम की चार जातियां होती हैं या चार जातियां मुख्य रूप से पाई जाती हैं, Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae. और फिर कहा गया कि इनके द्वारा उत्पन्न विभिन्न प्रकार के मलेरिया का विवरण दीजिए। तो जो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है इससे बैंग टर्टन मलेरिया होता है। जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है इससे मैलिग्नेंट टर्टन मलेरिया होता है। जो प्लाज्मोडियम ओवेल है माइल्ड टर्टन मलेरिया होता है। और जो प्लाज्मोडियम मलेरियाई है इससे क्वार्टन मलेरिया होता है। तो इस तरह से इसका डिटेल से आप बता सकते हैं, मैंने यहाँ संक्षिप्त रूप से आपको समझा दिया है। फिर अगला है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से आप क्या समझते हैं? तो देखिए आपको बता दें, डीएनए खंडों की मैचिंग द्वारा किसी व्यक्ति की पहचान करना ही डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कहलाता है। डीएनए खंडों की मैचिंग द्वारा किसी व्यक्ति की पहचान करना ही डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कहलाता है। और इस तकनीक के द्वारा, इसके द्वारा क्या करते हैं, किसी व्यक्ति की पहचान की जाती है। पहली बात तो यह है किसी व्यक्ति की पहचान करते हैं, या फिर किसी व्यक्ति के माता पिता की, उसके माता पिता की पहचान करते हैं। किसी व्यक्ति के माता पिता की पहचान की जाती है, किसी के संतान की पहचान की जाती है, अपराधी की पहचान की जाती है, बलात्कारी की पहचान की जाती है। तो आप कह सकते हैं कि जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है इस तकनीक के द्वारा किसी व्यक्ति, उसके माता पिता, संतान, अपराधी, बलात्कारी मनुष्य की पहचान की जाती है। फिर अगला है, ये कोर्स से हटा हुआ, इसको हटा देते हैं। फिर अगला है निम्न पर टिप्पणी लिखिए, थैलसीमिया और बायोस्फीयर। जो थैलसीमिया है ये क्या होता है? तो इस रोग में से लिख दो, इस रोग से पीड़ित व्यक्ति में हीमोग्लोबिन का संश्लेषण नहीं होता है, नहीं होता है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति में हीमोग्लोबिन का संश्लेषण नहीं होता है। और हम सभी लोग जानते हैं जो हीमोग्लोबिन है ये आरबीसी में पाई जाती है और हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन करती है। अब जब हीमोग्लोबिन ही नहीं बनेगी तो ऑक्सीजन का परिवहन नहीं होगा, ऑक्सीजन नहीं जा पाएगी, जिससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। तो थैलेसीमिया पर पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। फिर अगला है जैव विविधता से आप क्या समझते हैं, इसको कैसे संरक्षित किया जा सकता है, आइए इसको समझा देते हैं। जैव विविधता की परिभाषा यहाँ से देखते हैं। जैविक संगठन के विभिन्न स्तरों पर पाई जाने वाली विभिन्नता को जैव विविधता कहते हैं। जैविक संगठन के विभिन्न स्तरों पर जो विभिन्नताएं पाई जाती हैं, जो वेरिएशंस पाई जाती हैं, उसी को जैव विविधता कहा जाता है। और यह विविधता कई स्तरों में होती है, जैसे अनुवांशिक विविधता, फिर जाति विविधता, तो और तीसरी है पारिस्थितिक विविधता। के संरक्षण की विधियां आपको बता देते हैं कैसे इसको संरक्षित किया जाए। तो देखिए, जैव विविधता संरक्षण की दो प्रमुख विधियां हैं। पहला स्वस्थानीय संरक्षण और दूसरा बाह्य स्थानीय संरक्षण। तो स्वस्थानीय संरक्षण में क्या होता है कि जो पौधे हैं, जो जंतु हैं, उनके प्राकृतिक आवास स्थान पर जहां पर वो रह रहे हैं उन्हीं के स्थान पर उनको संरक्षण दिया जाता है। जैसे जो वन है, चारागाह है, मैदान है आदि में संरक्षण उनको वहीं पर दिया जाता है। इसीलिए अनेक प्राकृतिक क्षेत्रों को राष्ट्रीय उद्यान, पशु विहार, जीवमंडल, वन्य जीव अभ्यारण्य का रूप दे दिया गया है, वहीं पर उनको संरक्षण प्रदान किया गया है। अधिकतम सुरक्षा के लिए जैव विविधता हॉटस्पॉट भी बनाए गए हैं। फिर दूसरा है बाह्य स्थानीय संरक्षण। तो इस विधि में संकटग्रस्त जीवों को उनके प्राकृतिक आवास से अलग करके एक विशेष स्थान पर संरक्षित किया जाता है, जहां उनकी अच्छी तरह से देखभाल की जाती है। मतलब बाह्य स्थानीय संरक्षण का मतलब ये हुआ कि उनको जहां पर वो रह रहे थे, जहां पर उगे हुए थे, वहां से ले जाकर के अलग लगाना, या फिर जहां पर कोई जीव रह रहा था वहां से उठाकर अलग रखना ही, उसको अलग रख के उसको संरक्षण देना ही बाह्य स्थानीय संरक्षण कहलाता है। तो जहां उनकी अच्छी तरह से देखभाल की जाती है, जंतु उद्यान, वनस्पति उद्यान, सफारी पार्क का यही उद्देश्य है। बाह्य स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत gene bank, tissue culture, cryopreservation आदि आते हैं। तो इस तरह से पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछा जा सकता है, तो इसको जरूर तैयार कर लीजिए, मैंने आपको समझा दिया है। फिर अगला है अथवा में प्लेसेंटा। प्लेसेंटा क्या होता है? प्लेसेंटा क्या होता है? तो जो अपरा होती है, जो आंवल होती है, उसे ही प्लेसेंटा कहा जाता है। आपको बता दें कि गर्भाशय तथा भ्रूण के विलाई आपस में जुड़कर भ्रूण को गर्भाशय की दीवार से जोड़ देते हैं। इसी संबंध को क्या कहते हैं? अपरा कहते हैं या प्लेसेंटा कहते हैं या आंवल कहते हैं। क्या बताया गया है? गर्भाशय तथा भ्रूण के बिलाई आपस में जुड़कर भ्रूण को गर्भाशय की दीवार से जोड़ देते हैं। इसी संबंध को, इसी जोड़ को अपरा या प्लेसेंटा कहा जाता है। और जो प्लेसेंटा है ये बच्चे को पोषण प्रदान करती है, पोषण, श्वसन प्रदान करती है, ऑक्सीजन, और जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं उत्सर्जन भी करवाती है और टीके के माध्यम से प्रतिरक्षा भी देती है। जो जैव प्रबलीकरण ये हटा हुआ है। संकटग्रस्त जातियों से आप क्या समझते हैं? संरक्षण के लिए किए गए विभिन्न प्रकार के उपायों का वर्णन कीजिए। तो संकटग्रस्त जातियां ऐसी जातियां जो जिन पर खतरा है कि वो समाप्त हो जाएंगी, ऐसी जातियां जो बिल्कुल समाप्त होने की कगार पर हैं, उन्हें ही संकटग्रस्त जातियां कहा जाता है। संरक्षण के लिए किए गए विभिन्न प्रकार के उपाय, पूरा डिटेल से क्वेश्चन आप हमारे चैनल से देख लीजिए, सब कुछ समझाया गया है। फिर अगला है, व्यसन से आप क्या समझते हैं? प्रमुख नशीले पदार्थों का नाम, उनके प्रभाव और वर्णन कीजिए। देखिए, किसी चीज की लत लग जाना ही व्यसन है और नशीले पदार्थों के जैसे अल्कोहल है, तंबाकू है, इन सब के बारे में हमारे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अगला है, पुनर्संयोजन डीएनए तकनीक से आप क्या समझते हैं? चिकित्सा में इसका उपयोग। देखिए, जो पुनर्संयोजन डीएनए तकनीक है, वास्तव में ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए है, यानी कि कोई दो जीव हैं तो इनमें से कोई एक डीएनए इधर निकाल लिया वांछित वाला, एक डीएनए इधर निकाल लिया वांछित वाला, तो एक नया डीएनए बन गया जिसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं। इसी डीएनए को पुनर्योगज डीएनए कहा जाता है। अगर चिकित्सा में इसके उपयोग का वर्णन कीजिए तो इस तकनीक के द्वारा अनुवांशिक बीमारियों को दूर किया जाता है, जो अनुवांशिक रोग होते हैं उनको खत्म किया जाता है। अगला है, पारजीनी जंतु को परिभाषित कीजिए, कैसे विकसित किए गए हैं। तो पारजीनी जंतु वह जंतु होते हैं जो ट्रांसजेनिक जंतु होते हैं, उन्हीं को पारजीनी जंतु कहा जाता है, जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के माध्यम से बनाए। तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, हमारे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो आशा है आपको पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।